एक ज़माना था जब लोग फटे हुए कपड़े पहने आपको कहीं नज़र आए तो आप उसको इस नज़र से देखते थे जैसे वो बेहद गरीब इंसान होगा। और ऐसा था भी, भला फाटे हुए कपड़े कौन पहनता है? मगर वक्त ने एक ऐसी करवट ली कि फटी हुई जीन्स यानी रिप्ड जीन्स फ़ैशन बन गई है। ऐसा नहीं कि जिनके पास पैसे नहीं है वो ही फटी हुई जीन्स पहनते हैं। हमारे बड़े बड़े फिल्मी सितारे भी अब फटी हुई जीन्स पहनते हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि उनके पास नई जीन्स खरीदने के लिए पैसे नहीं है। आपको शायद जानकर हैरानी होगी कि फटी हुई जीन्स की कीमत कहीं ज़्यादा होती है। कब से चलन में आई फटी हुई जीन्स? दौर था सन 1970 के दशक का। युवाओं में रूढ़िवादी परंपराओं को लेकर एक विद्रोह नजर आ रहा था, जिसको आवाज़ दी उस वक्त के पॉप स्टार्स ने। उनमें से खास तौर पर बीटल नट, सेक्स पिस्टल वगैरह ने। वो स्टेज पर अपने गानों और संगीत के जरिए समाज और दुनिया से विद्रोह करते नजर आते और इस विद्रोही चरित्र को और गहरा करने के लिए उन्होंने फटी हुई रिप्ड जीन्स का सहारा लिया, जो उनके चरित्र से मेल खाती थी। धीरे धीरे ये युवाओं में काफ़ी मशहूर हो गई। इसकी मांग को देखते हुए जीन्स बनाने वाली कंपनियों ने फटी हुई जीन्स बनानी शुरू कर दी। कहते हैं ना कि इतिहास हमेशा अपने आप को दोहराता है, ठीक उसी तरह फैशन के ट्रेंड्स ने अपने को दोहराया और पुरानी फैशन की चीज़ें वापस आ गई, जैसे बेल बॉटम पैंट्स, बड़े बड़े धूप के फैशनेबल चश्मे वगैरह, और लौट आई वहीं फटी हुई जीन्स, रिप्ड जीन्स। सत्तर के दशक में जीन्स का बाजार उतना बड़ा नहीं था तो उसको बनाने वाली कंपनियां भी काम कम थी। मगर साल 2000 के बाद जैसे जीन्स को नया जीवन मिल गया, हर एक के पास अब जीन्स की कलेक्शन थी। फटी हुई जीन्स भी लोग बड़े शौक से पहनने लगे, क्या फिल्मी सितारे हो, मॉडल्स हो या आम लड़के लड़कियां। कैसे बनाई जाती है रिप्ड जीन्स? फटी हुई जीन्स या रिप्ड जीन्स को देखकर आपके दिमाग में भी ख्याल ये ज़रूर आया होगा कि आखिर ये फटी हुई जीन्स बनाई कैसे जाती है। इसको बनाने के दो तरीके हैं। एक तो ये कि जीन्स ली जाती है, ऐसा नहीं कि पुरानी कोई जीन्स बल्कि नई जीन्स, उसको लेजर की मदद से जिस जगह से फाड़नी हो उस जगह लेजर लाइट का इस्तेमाल कर बारीकी से फाड़ लिया जाता है और बन जाती है रिप्ड जीन्स। दूसरा तरीका ये है कि जीन्स ली जाती है, उस पर उस जगह हाथों से निशान बना दिया जाता है जहाँ से इसको काटना या फाड़ना हो। उसके बाद सदे हुए हाथों से उस जगह काटा जाता है और तैयार हो जाती है दिलकश जीन्स, जो आमतौर पर महंगी होती है। क्या है जीन्स का इतिहास? लड़के हो या लड़कियां, बुजुर्ग हो कि जवान, अमीर हो कि गरीब, सबकी पसंद अक्सर जीन्स होती है। इसकी खासियत ये है कि ये पैंट किसी भी कपड़े के साथ पहनी जा सकती है, ये सब पर अच्छी लगती है। युवाओं में भी ये खासी पसंद की जाने वाली पैंट है। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा पहना जाने वाली पैंट है जीन्स। आपके दिमाग में भी ये बात आई होगी कि आखिर जीन्स को बनाया किसने और क्या है इसका इतिहास। तो बात कुछ ऐसी है कि जीन्स तो डेनिम या डंगरी के कपड़े से बनती है। इसका आविष्कार अठारह में जैकब डेविस और लिवाई स्ट्रोस ने किया था। इस पैंट को जीन्स क्यों कहा जाता है, इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। इटली में एक शहर है जिनोवा, यहाँ एक खास किस्म की कपास से एक फैब्रिक बनाया जाता है जिसे जिन कहा जाता है। इसी का आगे चलकर नाम जीन्स पड़ा। डेनिम से जीन्स पैंट कैसे बनी? बात है अठारह की, जब लिवाई स्ट्रोस अपने बड़े भाई, जो कि कपड़ों का कारोबार करते थे, न्यूयॉर्क में उनका हाथ बटाने के लिए कारोबार में जर्मनी से आए। वो दौर था जब सोने की खुदाई के लिए बहुत सारे लोग पश्चिमी देशों से आ रहे थे। लिवाई स्ट्रोस अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए उस वक्त सैन फ्रांसिस्को चले गए। जीन्स बनने की कहानी यहीं से शुरू होती है। उस इलाके में जैकब डेविस नाम का एक दर्जी हुआ करता था। वो टेंट और सामानों को ढकने के लिए कवर की सिलाई का काम करता था। एक दिन उसके पास एक महिला आई। वो अपने पति के लिए एक पैंट सिलवाना चाहती थी। उसने जैकब से कहा कि वो कोई ऐसी पैंट सिले जो कि बहुत मजबूत और जल्दी न फटे। जैकब ने इस पैंट को डेनिम के मजबूत कपड़े से सिलने का मन बनाया और उसके लिए वो लिवाई स्ट्रोस के पास गया। वहाँ से डेनिम का कपड़ा ले आया। उसने पैंट की सिलाई की। उसने सोचा कि पैंट ज़्यादातर वहाँ से फटती है जहाँ उसमें हाथ डाला जाता है, यानी जेब के पास। उसने वहाँ पर तांबे की रिप्ट लगा दी। ये तरीका जैकब का काम कर गया। दूर दूर से लोग उसके पास आने लगे। डेनिम की पैंट सिलवाने के लिए काम बढ़ता देख उसने इसको, जिसके लिए उसको साथ चाहिए था लिवाई स्ट्रोस का, और वो तुरंत उनके पास जा पहुंचा और अपना प्लान उनको बताया। लिवाई ने भी तुरंत हाँ कर दी। दोनों हिस्सेदार बन गए और कुछ दिनों बाद उन्होंने एक कारखाना बनाया और वहाँ जीन्स बनाने का काम शुरू कर दिया। इस तरह जीन्स का आविष्कार हुआ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।